हलो दोस्तों नमस्कार मैं हूँ आपका दोस्विजय और आज के इस नए ट्रेणिंग वीडियो मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ उमिद करता हूँ कि आप सभी लों की तयारी बहुत जबरदस चल रही होगी सांदार तरीके से चल रही होगी आज मैं एक ट्रेणिंग वीडियो लिका आया हूँ जो रिलेटेट है मेमोरी रिकॉल्ड कोईशन जो मेमोरी कलेक्टेट कोईशन है जो कली 19 जनवरी 2020 को स्किल 1 टू स्किल 2 के एक्जामिनेशन में आये था जो उत्तर बिहार ग्रामिड बेंका उनके जो रिकॉल्ड कोईशन लिका आया हूँ लगबग 50 रिकॉल्ड कोईशन है उम्मीद करता हूँ कि आपके लिए काफी उप्योगी होगा और आपको समझ में आएगा कि अभी IBPS किस तरह के सवाल सेट कर रहे हैं ये जो सवाल भेजे हैं हमारे एक सब्सक्राइबर साथी हैं जो सेलेश कुमार जी जो उत्तर बिहार ग्रामिड बेंक में काम करते हैं उनको बहुत बहुत साथ हुआ धन्यवाद कि उनकी बतुलत ये सवाल जो हैं हमारे साथियों को भी मिल रहा है तो ये हमारे स्टार सब्सक्राइबर होंगे सेलेश कुमार जी सुन रहे होंगे तो उनको बहुत बहुत धन्यवाद चलिए तो शुरुवात करते हैं जो पहला सवाल ये कल के exam के में आये था पहला सवाल जो आये था देखिए What is the current rate of CRR? What is the current rate of CRR? जो cash reserve ratio है जो बैंकों को अपने net demand and time liability का कुछ हिस्सा Cash के रूप में रखना पड़ता है reserve bank में और वो percentage पूछा गया था और इसका सही उतर है 4% अब बढ़ते हैं सवाल नमबर दो आया था What is the current bank rate of RBI? जहां current bank rate पूछा गया था वो RBI का जो बैंकों को loan में मिलता है वो है 5.4% 5.40% 5.40% जिस दर पर बैंक जो RBI है बैंकों को देती है रोण 5.4% आज की तारिक पर ये जो bank rate 5.65 है तो आप देख लेंगे क्योंकि ये जो सवाल है पहले का आया हुआ है चली बढ़ते हैं सवाल नमबर तीन आपके screen पर कुछ इस प्रकार है यहां पर गारेंटी कवर पूछा गया है कि कितने रुपे की लोन तक गारेंटी कवर करेगा और कितने परसेंटेज करेगा पांच लाग से पचास लाग के बीच उमेन केटेगरी में इस वेसल केटेगरी में पूछा गया है तो इसमें सही उत्तर है 80% of default amount subject to the maximum 40 lakhs जिहां 80% of default amount subject to the maximum 40 lakhs चली बढ़ते हैं सवाल नमबर चार आपके screen पर कुछ इस प्रकार है what is the second dose loan amount in NRLM second dose NRLM का पूछा गया है कितना है यह है 8 times of existing corpus जिसको saving plus revolving fund बोलते हैं corpus को यह minimum 2 lakh तो first dose 1 lakh का होता है second dose 2 lakh का होता है third dose 3 lakh का होता है fourth dose 5 lakh से 10 lakh का होता है तो यह सही उत्तर होगा 8 times of existing corpus है minimum 2 lakh अब बढ़ते हैं सवाल नमबर चार आपके screen पर कुछ इस प्रकार है what is the investment of small manufacturing enterprises देखिए micro enterprises small enterprises का एक सवाल पूछ दिया गया है जो manufacturing sector का है तो investment plant and machinery में कितना होना चाहिए तो इसका सही उत्तर है above rupees 25 lakhs to rupees 5 करोड तो small manufacturing unit होगा चलिए बढ़ते हैं सवाल नमबर पांच आपके screen पर कुछ इस प्रकार है what is the ratio of interest subsidy under NRLM from central government and state government NRLM में जो interest subsidy दी जाती है उसका ratio क्या है कि साधार पर central government से कितना मिलता है state government से तो उनका ratio है 60 ratio 40 का है 60% जो है central government देती है 40% जो state government देती है लेकिन नौर्थ एस्टन state में वो 90 और 10 का ratio है 90% central government और 10% state government देती है इसका सही उत्तर होगा 60-40 चली बढ़ते हैं सवाल नंबर 6 आपके screen पर कुछ इस प्रकार है सवाल नंबर 6 TDS deducted during October to December what is the date of form 16 TDS deduct हुआ है October to December और उसका form 16 जो है वो कब issue होगा इसकी तारीक कब होगी तो इस quarter का जो दिया गया October to December इसका जो form 16 होगा 15 March को issue होगा उसका date होगा 15 March पर कुछ इस प्रकार है if a deposit account is not operated for years how many years it will be inoperative account देखिए कितना सरल सा सवाल पूछ दिया कि एक deposit account जिसमें current saving account जिसमें लगातार कितने सालों तक lend in नहीं हो रहा है न credit न deposit तो inoperative होगा सही उतर है दो साल तक जी हैं दो साल क्या पीरेट में अगर कोई भी लेंदेन नहीं होआ तो inoperative होगा चली बढ़ते हैं सवाल नमबर 8 पे senior citizen 15 Nets requirement pen card के साथ कितना income के उपर लगता है तो senior citizen के case में 15 Nets लगता है और ये कब जमा करना होता है income criteria क्या है इनके लिए tax का income criteria है रुपिस फाइब लेगें अबब तो पांच लाग से उपर होता है तो इनको 15 Nets requirement लगता है जी हां दोस्तों हम लोग चर्चा कर रहे हैं उत्तर बिहार ग्रामिट बैंक की जो कल एक्जाम हुआ था 19 जनवरी 2020 को उसमें जो memory collected question है उसके बारे में चर्चा कर रहे है चली बढ़ते हैं सवाल नंबर 9 आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है इप current liability of firm is rupees 18 lakhs networking capital is rupees 12 lakhs then what is the current asset जी हां यहां पर दिया है current liability 18 lakh networking capital 12 lakh और current asset पूछा गया है जी हां आपको याद रखना होगा networking capital का जो formula है वो है current asset minus current liability अब working capital दिया 12 और liability दिया है 18 तो दोनों को जोड़ देंगे तो 30 30 हो जाएगा current asset तो इसका उतर होगा 30 lakhs चली बढ़ते हैं सवाल नंबर 10 पे penalty on non issuance of coin over the counter to any member of public despite having stock मतलब काउंटर पे किसी भी public को coin देने से मना करना जब कि stock है तो उसमें penalty कितनी है और इसका सही उतर होगा 10,000 जी है इसका सही उतर है 10,000 चली बढ़ते हैं सवाल नंबर 11 आपके screen पर कुछ इस प्रकार है TDS threshold for interest earned on bank and post office deposit of rupees TDS जो है कितने रुपे तक कि ब्याज earn करने एक financial year तो उसका threshold limit क्या है उसकी उपर भी आज लगता है और इसका उतर है rupees 40,000 सवाल नंबर 12 आये था देखिए मुद्रा से सवाल आये था loan under मुद्रा कि सूर category loan under under मुद्रा कि सूर category तो ये अभी price सवाल में सवाल आ रहे हैं पचास अजार एक से लेके 5 लाग तक rupees 50,001 rupees to 5 lakhs ये हम मुद्रा तीन category में करते हैं up to 50,000 सिसू category up to above 50,000 to 5 lakh कि सूर category and above 5 lakh to 10 lakh तरुन category तो चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर 13 स्क्रीन पर आपके पास इस प्रकार है what is the eligibility criteria for revolving fund under NRLM to SHG NRLM में SHG उमेन SHG को finance किया जाता है इसमें revolving fund जो capital subsidy के तोर पे मिलता है revolving fund बोलते है direct उनको capital subsidy तो नहीं है ये लेकिन revolving fund है उनके corpus में जाके जमा हो जाता है उनके account में तो ये कब मिलता है और इसका सही उत्तर है SSG in existence of 3 to 6 month and observe 5 rule SSG जो 3 मेहना और वह समो जो पांच नियमों का पालन करता हो पहला नियम है regular account regular meeting regular recovery regular internal lending और regular account ये पांच नियम का पालन होना चाहिए regular meeting, regular account regular internal lending regular recovery and regular saving ये इतने पांच नियमों का पालन हो तो उनको revolving fund मिल जाता है चली बढ़ते हैं सवाल नमबर 14 आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है The rate at which commercial bank borrow money by selling their security to RBI is called जो commercial bank है वो RBI के पास अपने security बेजते हैं और उनसे पैसा लेते हैं इस दावे के साथ कि जब पैसा लोटाएंगे तो उनकी security वो वापस ले लेंगे rate जो लगाते हैं इसमें वो rate को क्या बोलते हैं वो rate है repo rate उसे बोलते हैं repo rate चली बढ़ते हैं सवाल नमबर 15 जो आये था वो आये था too much money chasing two few goods too much money chasing two few goods is called इसको क्या बोलते हैं यह term जो है too much money chasing two few goods यह है Demand Pool Inflation, Demand Pool Inflation, इसका सही उतर है Demand Pool Inflation, कुछ खास चीजों पर जो Money Chase करता है, उसको बोलते हैं, Inflation, इस स्क्रीन पर आपका 16 नंबर सवाल है, देखिए, In Short Term Crop, Account Will Be NPA EPT's Overdue For, इस तरहल सा सवाल आया था, कि Short Term Crop है, एकाउंट NPA होगा, अगर वो Overdue होगा, तो इसका सही उतर होगा 2 Crop Season, जी हाँ, इसका सही उतर होगा 2 Crop Season, चली बढ़ते हैं, सवाल नंबर 17 आपके स्क्रीन पर है, इस प्रकार, Bankers duty to maintain secrecy of customer account is called, Bankers की duty होती है, कि अपने कस्टमर की secrecy को maintain करना, उसको बरकरा, उसकी जनकरियों को उपनी रखना, और ये किस contract के थाथ होता है, इसको बोलता है, impile contract, इसको बोलता है, impile contract, Too much money chasing, too few goods is demand, pool inflation, ये repeat हो गया question, चलिए, अगला 19 नंबर जो question आया था, वो देख लीजे, Interest Subsidy is available in NRLM Finance, NRLM Finance में Interest Subsidy मिलती है, loan up to 3 lakhs, at the rate of 7% interest, जब ये facility 3 लाग तक होती है, तो Interest Subvention मिलती है, और जो difference amount charged by the bank is paid by government, which is maximum 5.50%, तो ये इसका सही उतर होगा, loan up to 3 lakhs, चलिए बढ़ते हैं, सवाल नंबर 20 जो आया था, उत्तर बिहार ग्राइमेंट बेंक के कल के promotion exam में, कि what is the main objective of SSG, SSG का main objective क्या है, तो उसका सही उतर होगा, to develop saving habits and mutual cooperation, सवाल नंबर 21 आया था, what is the objective of financial inclusion, financial inclusion का objective क्या है, जिहां financial inclusion का objective पूछा था, और इसका सरल सह उतर है, कि वो आखरी बंदे तक financial services उसको आसानी से पहुचाने के लिए, उसी कम से कम दर से पहुचाने के लिए इसको बोलते है, financial inclusion, individual and businesses have access to useful and affordable financial product and services that meet their needs to the general public, जिहां, बढ़ते हैं, सवाल नंबर 22 आपके screen पर है, interest subsidy is available in NRLM finance, ये interest subsidy ये भी question repeat हो गया, loan up to 3 lakhs है, at the rate of 7% interest, चली बढ़ते हैं, सवाल नंबर 23 आपके screen पर कुछ इस प्रकार है, the ratio of operating income available to debt servicing for interest principal for term loan, उस ratio को क्या बोलते हैं, जिसमें वो operating income निकालते हैं, जो debt service करने के लिए interest principal किसी भी term loan का पटाने के लिए, operating income को viability दिखाता है, उस ratio को क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं, debt service coverage ratio, चली बढ़ते हैं, सवाल नंबर 24 आपके screen पर इस प्रकार है, how many witness require for nomination registration, अगर आपके हैं कोई खाता खोलता है और nomination दर्ज़ करना चाहता है, तो कितने witness चाहिए, और इसका उत्तर है not required, किसी प्रकार के witness की जरूरत नहीं है, खुद बखुद आखे nomination भर देगा, चली बढ़ते हैं, सवाल नंबर 25 आपके screen पर है, what is liability आप पार्टनर इन ए फर्म, एक फर्म में पार्टनर की liability क्या है, तो पार्टनर की liability joined है, several है, सेंख दूरूप से है, और व्यक्तिकाद दूरूप से भी है, और liability उसकी joined and several के तौर पे होती है, चली बढ़ते हैं, सवाल नंबर 26 आपके screen पर कुछ इस प्रकार है, maximum claim under प्रधान मंत्री सुरक्षा भीमा योजना on accidental date of permanent disability, maximum claim coverage कितना होता है, प्रधान मंत्री सुरक्षा भीमा योजना पर, accidental date होने पर, या permanent disability पर, बिक लांगता पर, तापका उत्तर होना चाहिए, दो लाग, जी हाँ, दो लाग रुपे, और partial disability हो तो एक लाग रुपे, सवाल नंबर 27 आए था, यह minor can open account in which condition, एक minor जो है, account खोल सकता है, वो है with guardian के साथ, और अगर वो 10 साल से उपर का हो, तो खुद बखुद साइन करके भी खोल सकता है, लेकिन यहाँ पर option दिया हुआ था, with guardian तो वो guardian के साथ साथ सही होगा, what is clean bill, next सवाल आया था, what is clean bill, when the document of title to goods like LR, RR, bill, airway bill is not accompanied by a bill of exchange, जहाँ title of goods जो है, वो follow नहीं करता है, bill of exchange को, तो उसको clean bill बोलते हैं, मतलब यह bill of exchange की तरह नहीं होते हैं, और यह direct delivery होते हैं, buyer के पास, तो उनको बोलते हैं clean bill, चली बढ़ते हैं, सवाल नमबर 39, आपके screen पर कुछ इस प्रकार है, what is not a material alteration, निनमे लिखित में से कौन सा material alteration नहीं है, और महुसरे option दिये थे, उसमें से सही होगा, crossing the check, अगर कोई check है, उसको cross कर देना material alteration नहीं है, सवाल नमबर 30, देखिए आपके screen पर, what charge is to be created on goods kept in go down, अगर कोई goods go down में या warehouse में रखा है, तो उसमें bank कौन सा charge create करेगी, और आपका उत्तर होगा pledge, pledge करेगी, सवाल नमबर 31, आपके screen पर है, RBI gives the interest on CRR to banks, जो banks जो है, bank को अपने net demand and time liability का कुछ हिस्सा, 4% जो है cash के रूप में रिजर्वेंग के पास रखना पड़ता है, current account में जिसमें कोई भी प्रकार का interest नहीं दिया जाता है, चली बढ़ते हैं, सवाल नमबर 32 पर, how can issue a dd of 50,000 and above, 50,000 से उपर की dd कैसे बनाए जा सकता है, तो आपके उतर होने चाहिए, transfer के द्वारा, check के द्वारा, खाते के द्वारा, लेकिन नगद में किसी भी हलत में नहीं बनाए जाने चाहिए, चली बढ़ते हैं, सवाल नमबर 33 आपके screen पर है, यानि illiterate person cannot open which type of account, इलिटरेट person जो है, कौन सा account नहीं खुल पाएगा, और इसमें है current account, क्योंकि illiterate account में checkbook निश्व नहीं किया जा सकते हैं, और उनको passbook लेके आना बहुत ज़रूरी है, तो ये current account नहीं खुल सकते हैं, चलिए बढ़ते हैं, सवाल नमबर 36 आपके screen पर इस प्रकार है, अपिल अगेंस बैंकिंग उम्बोडस्मेंट can be made to appellate authority within how many days? जी हाँ, बैंकिंग उम्बोडस्मेंट के awards के खिलाब अपिल की जा सकती है, जो deputy governor RBI को, और ये की जा सकती है 30 दिनों के अंदर, तो इसका सही उत्तर होगा, 30 days, चलिए बढ़ते हैं, सवाल नमबर 35 आपके screen पर है, a fire is mandatory when in a single deposit if how many counterfeit notes are detected, एक single deposit में कितने note मिल जाएंगे, तो fire करना बहुत mandatory है, और इसका सही उत्तर होगा, 4 से अधिक note एक single deposit में मिल जाते हैं, तो fire करना बहुत जरूरी है, मतलब 5 मिल जाए या 5 से अधिक, 4 से अधिक होने चाहिए, तो fire करना बहुत जरूरी है, 4 से कम होतो fire करने की जरूरत नहीं है, केवल consider related report मासिक तोर से, पुलिस को counterfeit note के साथ देने होते हैं, तो चलिए बढ़ते हैं, सवाल नंबर 36 आपके screen पर है, what is the depreciation rate on computer, computer जो parts है, computer जो है, जो उस पर depreciation rate क्या होता है, computer item पर, उसका उत्तर है 40%, 40% depreciation rate है, what are the component of KYC, option दिये हुए थे, इन में से कौन component है KYC के, और चारों के उत्तर, चारों सही थे, पहला है customer acceptance policy, customer identification, risk management, monitoring of transaction, यह चार पीलर है KYC के components है, यह याद कर लीजिए, और यह चारों के चारों सही है, तो all of these हो जाएगा, in how many digits in IFSC code, IFSC code में कितने digit होते हैं, और इसका उत्तर है 11 digit है, IFSC code में 11 digit है, what is the difference between bank guarantee, and deferred payment guarantee, जी हैं bank guarantee, और deferred payment guarantee में क्या अंतर है, तो इसका उत्तर होगा outlay of fund, actual में जो deferred payment guarantee है, वो term loan जैसा है, अगर कोई seller जो है, वो buyer को machine देता है, और उसको किस्तों में पैसा मांगता है, तो अपनी वो हर किस्तों के लिए bank से bank guarantee मांगता है, उसको बोलता है deferred payment guarantee, तो यह outlay of fund का difference होता है, चली बढ़ते हैं सवाल नंबर 40, आपके screen पर कुछ इस प्रकार है, in which charge position and ownership with borrower, कौन से charge में position और ownership दोनों borrower के पास होता है, और यह charge को बोलते हैं hypothecation, hypothecation में जमाने जैस टॉक है, तो वो stock का possession भी borrower के पास रहता है, और उसका ownership भी borrower के पास रहता है, तो इसका उत्तर होगा hypothecation, चली बढ़ते हैं सवाल नंबर 41, what is the total deposit of उत्तर भिहार ग्रामिड बैंक, total deposit पूछा गया था, business figure से related सवाल पूछा गया था, तो यह 13,505 करोड एजान 31 मार्च 2017 था, current वाला तो नहीं मिल पाया, यह 2017 का था, जो option आये होंगे, उसमें से आप tick कर सकते हैं, चलिए, अब बढ़ते हैं सवाल नंबर 42, from 1st April 2012, the validity period changed to 3 months from 6 months, 1 April 2012 से, कौन से जो bill up exchange है, negotiable instrument है, जिनमे validity period change किया गया था, 6 मैने से 3 मैने कर दिया गया था, और इसमें demand draft checks, banker checks, इनके जो है, validity period बदल दिये गए थे, उत्तर होगा demand draft checks, banker checks, चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर 43, nomination facility अब लेबल है, nomination facility कहां कहां अब लेबल होता है, तो आपके उत्तर होंगे, deposit account में, save custody में, lockers account में, इतने में nomination facility अब लेबल होता है, अब बढ़ते हैं सवाल नंबर 44, who is small farmer, जी हाँ दो किसम के farmer है, small farmer and marginal farmer, small farmer को लगू किसान बोलते हैं, marginal को सिमान किसान, तो ये land holding up to 2 hectare, जिनका land holding 2 hectare तक होता है, उसको small farmer, और जिनका land holding 1 hectare तक होता है, marginal farmer, what is mixed farming, mixed farming क्या है, mixed farming, अगर कोई क्रिसी के साथ पसुपालन भी कर रहा है, तो उसको mixed farming कहते हैं, allied activity with cropping, अब next सवाल आया था, 46 from following deposits, which is not in coverage of DSCGC insurance, निन में लिखित मैं से, कौन सा deposit है, जो DSCGC के coverage में, insurance coverage में नहीं आएगा, तो यहाँ पर उत्तर होगा, deposit of municipal corporation, क्योंकि यह government deposit हो जाता है, तो government deposit account इससे, excluded होते हैं, इनका insurance नहीं किया जाता है, तो चली बढ़ते हैं, सवाल number 47, आपके screen पर कुछ इस प्रकार है, in agriculture loan, if damage is above 50%, then how many years it can be change into term loan, अगर agriculture loan में, damage हो जाता है, तो वो कितने साल में term loan में परिवर्तन होता है, यह है 5 साल, जिहां 5 साल इसका सही उत्तर होगा, अगला सवाल इसी से related है, how much loss due to natural calamity, then it can be change into term loan, अगर natural calamity से, कितने percent का, loss होता है, तो इसको term loan में बदला जाता है, और इसका उत्तर है 33% of crop loss, अगर 33% से ज़्यादा crop loss हो जाता है, तो उसको term loan में convert किया जा सकता है, चली बढ़ते हैं, आज के इस वीडियो के अंतिम सवाल पर, उड़नचास्वा सवाल, education loan for vocational studies prepared by, education loan किसे जो model है, vocational study के लिए, वो किस के दोरा तयार किया जाता है, और आपका उत्तर होगा IBA, IBA के दोरा तयार किया जाता है, Indian Banking Association, चली ये थे कुछ, चुनिंदा सवाल जो, उत्तर बिहार Gramin Bank के, कल के 19 जनवरी 2020 के exam में आये थे, बहुत ही सरल सवाल थे, देखिए 50 सवाल तो एकदम सरल हैं, जो memory collected question आये हुए हैं, अगर किसी ने अच्छे से किया होगा, तो ये पूरा कर लिया होगा, एक बार पुना धन्यवाद, ये सवाल भीजने के लिए, सेलेस कुमार जी का, उत्तर बिहार Gramin Bank से, और दोस्तों, मैं आप सभी को, बहुत सारी सुपकामनाई देता हूँ, आगे आने वाले एक्जाम के लिए, और इन पंक्तियों से आपका होसला अपज़ाई करता हूँ, कि मुश्किलों से भाग जाना असान होता है, हर पहलु जिन्दगी का इमताहन होता है, डरने वालों को मिलता नहीं कोछ जिन्दगी में लड़ने वालों के कदमों में पूरा जहान होता है, और सफलता पाके जो मुश्कुराए वही इन्सान इस धर्ती पर महान होता है,